Hello एवरीवन, आज हम लोग मैट्रिक्स का लेक्चर नंबर फाइव देखने वाले हैं। तो कल हम लोग पढ़े थे ट्रायंगुलर फॉर्म के बारे में, ठीक है, और यहाँ पे आज देखने वाले हैं नॉर्मल फॉर्म के बारे में। आप पिछले क्लास पढ़े होंगे तो वहाँ पे हम लोग ट्रायंगुलर फॉर्म पढ़े थे, आज पढ़ेंगे नॉर्मल फॉर्म, जिसको हम लोग कैनोनिकल फॉर्म के नाम से भी जानते हैं। तो कल वाला क्वेश्चन में आप देखते देखे होंगे कि जो भी मैट्रिक्स दिया रहता है, जो भी मैट्रिक्स दिया रहता है, आ, मान लीजिए इस तरह से कुछ है, ठीक है, तो इस मैट्रिक्स को हमको किसमें कन्वर्ट करना पड़ता था, ट्रायंगुलर फॉर्म में, ठीक है, अपर ट्रायंगुलर फॉर्म में। यहाँ पे मान लीजिए कुछ इस तरह से हो जाता था, ठीक है, इस तरह से। तो इसको हम लोग, हम इस, ये मतलब इस फॉर्म में हम लोग क्या करते थे, कन्वर्ट करते थे। तो इस फॉर्म में कन्वर्ट करते टाइम हमको ये ध्यान में रखा, रखा जाता था कि अगर इसमें कोई भी रो पूरा जीरो हो गया, जीरो हो गया तो उसको हम लोग रैंक में काउंट नहीं करते थे। यानी मैट्रिक्स को सिंपल आप नॉर्मल फॉर्म बनाइए, ट्रायंगुलर फॉर्म बनाइए। ट्रायंगुलर फॉर्म बनाने के बाद चेक करना है कि इसमें नॉन जीरो रो है कि जीरो रो है। तो यहाँ पे देख रहे हैं तीनों के तीनों, इसमें भी कोई अंक है, इसमें भी कोई अंक है, इसमें भी कोई अंक है। तो इसको यहाँ पे रैंक कितना हो गया, रैंक इज इक्वल टू हो गया थ्री। लेकिन यही मान लीजिए, मान लीजिए कि ट्रायंगुलर फॉर्म बना रहे थे और ट्रायंगुलर फॉर्म बनाते टाइम, ट्रायंगुलर फॉर्म बनाते टाइम ए वाला हो गया जीरो, ठीक है, टोटल हो गया जीरो। ये भी ये ट्रायंगुलर फॉर्म है। हमको मिनिमम कंडीशन कितना चाहिए था, मिनिमम कंडीशन इतना ही चाहिए था, ठीक है, एक्स्ट्रा से हमको मतलब नहीं है। तीन गो यहाँ पे फर्स्ट जीरो सेकेंड और नीचे दो गो जीरो, इतना होना चाहिए ट्रायंगुलर फॉर्म के लिए। इसके बाद जितना भी जीरो रहे हम, हमको उससे मतलब नहीं है। तो इतना जीरो है। अब चेक करते थे कि एक रो में टोटल एलिमेंट अगर जीरो है तो उसको हम लोग रैंक में काउंट नहीं करते थे। तो एक रो में टोटल एलिमेंट यहाँ पे जीरो है तो रैंक इसका कितना हो जाएगा, रैंक हो जाएगा टू। ये किसका कहानी था, ट्रायंगुलर फॉर्म के था। एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन कीजिए, वो आप पे डिपेंड करता है आप कैसे करेंगे, ठीक है, क्योंकि एलिमेंट्री ट्रांस-, ट्रांसफॉर्मेशन है जो खुद से ही करना होगा, उसका कोई रूल नहीं होता है, ठीक है, आपको खुद से अप्लाई करना होगा। बस एम को देखा जाता है कि एम हमको थीम क्या है, ठीक है, आपको थीम क्या है, एम क्या है, तो एम है तो जैसे इनवर्स पढ़ रहे थे तो इनवर्स में क्या होता था, एक बार रिकॉल करवा रहे हैं। तो इनवर्स में क्या होता था, कोई भी मैट्रिक्स के बराबर हम लोग यूनिट मैट्रिक्स ले लेते थे। क्या ले लेते, कोई भी जो गिवन मैट्रिक्स होता था बराबर यूनिट मैट्रिक्स को उसमें ए से मल्टीप्लाई कर देते थे। इस ए मैट्रिक्स को, इस ए मैट्रिक्स को हम लोग तब तक कन्वर्ट करते थे जब तक कि कोई यूनिट मैट्रिक्स ना आ जाए। क्या आ जाए, यूनिट मैट्रिक्स, और ये यूनिट मैट्रिक्स कोई पी मैट्रिक्स में कन्वर्ट हो जाए। कौन सा मैट्रिक्स में कन्वर्ट हो जाए, पी मैट्रिक्स में कन्वर्ट हो जाए, और ए जो ए मैट्रिक्स था यूनिट मैट्रिक्स में कन्वर्ट हो जाए, तब यही पी को हम लोग इनवर्स कहते थे। इसी पी को क्या कहते थे, इनवर्स कहते थे।
ये हो गया था इनवर्स के कहानी। फिर देख रहे थे हम लोग रैंक की कहानी। तो रैंक में दो तरह का था, एक तो ट्रायंगल बनाकर, तो ट्रायंगल बनाकर, ट्रायंगल बनाकर हम लोग बनाते थे, ट्रायंगल बनाकर अगर हम लोग बनाते थे तो उसको हम लोग क्या कहते थे, ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, मतलब कि ट्रायंगुलर फॉर्म से बनाते थे, तो वहाँ पे rank through the triangular form. अब हम दूसरे रूल से बनाएंगे नॉर्मल फॉर्म से। नॉर्मल फॉर्म में सिंपली क्या करना है, यूनिट मैट्रिक्स बना देना है। जो मैट्रिक्स दिया रहेगा उसको क्या बना देना है, यूनिट मैट्रिक्स बना देना है। तो यहाँ पे देखिए नॉर्मल फॉर्म है, जिसको हम लोग कैनोनिकल फॉर्म के नाम से भी जानते हैं। तो गिवन मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है। जब वह आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन जाता है, यूनिट मैट्रिक्स बन जाता है, तो उसे नॉर्मल फॉर्म कहते हैं। और ऑब्टेन, अ, या प्राप्त आइडेंटिटी मैट्रिक्स को जितना भी ऑर्डर का बनता है वही रैंक कहलाता है। कितना दम इजी लैंग्वेज में लिख दिए, ठीक है, इजी लैंग्वेज में लिख दिए। तो सुनिएगा ध्यान से, find the rank of the following matrix reducing it normal form, ठीक है। एक क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाना है, नॉर्मल फॉर्म से बनाना है। नॉर्मल फॉर्म से बनाने का मतलब इस मैट्रिक्स को यूनिट मैट्रिक्स में कन्वर्ट कर देना है, इस मैट्रिक्स को इस फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है, zero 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 one zero zero, फिर zero zero one zero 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 one, इस फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देना है। तब आप कैसे करेंगे आपको खुद सोचना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए वन है, सही है, यहाँ ये फोर को जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाना है, ठीक है, इस टाइप से इस सबको क्या बनाना है, जीरो। देखिए हम ज़्यादा इस मैट्रिक्स में ज़्यादा टाइम लेना नहीं चाहेंगे, क्योंकि, क्योंकि इसमें कुछ समझने वाले चीज़ नहीं है, एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन है, तो खुद यहाँ पे लिखा हुआ है उसके अनुसार कीजिए खुद से, फिर धीरे धीरे सीख जाइएगा तो खुद से करना स्टार्ट कर दीजिएगा। हम लोग ज़्यादा टाइम किस में लेंगे, कैलकुलस वाला पार्ट में लेंगे, ठीक है। सबसे ज़्यादा पार्ट किस, सबसे ज़्यादा मतलब किस में लेंगे, कैलकुलस बनाएंगे उसमें सबसे ज़्यादा लेंगे, ठीक है। तो देखिए उसके बाद क्या कर रहे हैं, इसको आर टू को ट्रांसफॉर्म कर दिए R two minus four R one से, ठीक है। आर थ्री को कर दिए R three minus three R one से, और आर फोर को कर दिए R four minus R one से, ठीक है। तो इस तरह से एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन कर दीजिएगा, तो एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन कर दीजिएगा तो आपको कोई मैट्रिक्स मिल जाएगा, ठीक है, मैट्रिक्स मिल गया। अब इसको फिर से ट्रांसफर कब तक करेंगे, जब तक कि हमको ये इस फॉर्म में नहीं मिल जाए, ठीक है, इस फॉर्म में नहीं मिल जाए तब तक वो। तो देखिए ये जीरो हो गया, ये जीरो, ये जीरो हो गया। अब हमको यहाँ जीरो करना है, ठीक है, यहाँ वन करना है, यहाँ जीरो करना है, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो। तो इस टाइप से अपना दिमाग लगाइएगा। यहाँ पे लिख दिए सी टू को चेंज कीजिए C two minus two C one, और सी थ्री को चेंज कीजिए C three plus C one, ठीक है, सी वन, और सी फोर को चेंज कीजिए C four minus three C one, तो चेंज कीजिएगा ये मैट्रिक्स मिल जाएगा, ठीक है। फिर उसको R three minus R three minus R two कीजिएगा तो ये मैट्रिक्स मिल जाएगा, ठीक है।
उसी तरह से फिर सी थ्री को कीजिएगा C three plus C six बटा से सेवन सी टू से, और सी फोर को कीजिएगा C four minus eleven by C two से, तो ये मैट्रिक्स मिल जाएगा। उसी तरह से फिर कोई दिक्कत नहीं ना, आप ट्वेल्थ में पढ़ चुके हैं बाबू, तो कैलकुलस का डिटेल में ले चलेंगे, ठीक है। इसमें वैसा ही कर लीजिएगा, यहाँ पे दिया हुआ आर फोर को किससे चेंज करेंगे, R four plus one by two R three से, ठीक है, तो मैट्रिक्स मिल जाएगा। फिर आर फोर को भी चेंज कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे मैट्रिक्स मिल चुका है, ठीक है। यहाँ के बाद यहाँ पे है, एक सेकेंड, यहाँ के बाद ऊपर ले गए हैं, ठीक है, यहाँ से, ठीक है। तो are to को one by seven R two से भागा दे देंगे, आर थ्री को one by two R three से डिवाइड कर देंगे, तो ये मैट्रिक्स मिल चुका है, ठीक है, यूनिट मैट्रिक्स आ गया। अब यूनिट मैट्रिक्स तो है, लेकिन नीचे देख रहे हैं, नीचे देख रहे हैं जो नन जीरो, जो जीरो रो है, इसमें सभी एलिमेंट का मान क्या है, जीरो है, तो सभी एलिमेंट का मान जीरो है, तो बचा कितना है आपका, बचा कौन तीनों, बचा ये तीनों, ठीक है, ये तीनों बचा, तो ये तीनों कितना रैंक हो गया, रैंक इसका कितना हो गया, तीन, ठीक है। जितना नॉन जीरो रो को हम लोग क्या बोलते हैं, रैंक बोलते हैं। तो इसमें देखिए एक, एक एलिमेंट है, इसमें भी एक एलिमेंट है, इसमें भी एक एलिमेंट है, कितना भी लें, खाली जीरो, टोटल जीरो नहीं होना चाहिए, टोटल जीरो होता है उसको काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। तो रैंक इसमें कितना है, थ्री है, तो इसको हम लोग बोलते हैं रैंक थ्री है, ठीक है। चलिए अब आते हैं reduce to matrix A to its normal form. एक क्वेश्चन और लिए हैं, तो यहाँ पे ये मैट्रिक्स दिया हुआ है, अब इसको क्या करना है, रैंक, रो मीन्स रैंक, ठीक है, आर से भी लिख सकते हैं, रो से भी लिख सकते हैं, आपको फर्स्ट डे, फर्स्ट डे ही बताया गया था, ठीक है। अब इस मैट्रिक्स को चेंज करने के लिए are to को R two minus two R one, R three को R three minus R one, R four को आर फोर प्लस आर वन, ठीक है, इसको चेंज कीजिएगा। अब अच्छा एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन तो आपको अच्छे से सिखा ही दिए, इसमें क्या दिक्कत है। अब इसको करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आर टू को R two minus R two R one का, तो are to कौन है, आर टू है ये वाला, ए आर टू है, यानी two minus two into R one, R one का वैल्यू कितना है वन, तो टू में से टू गया कितना जीरो, ठीक है। इस तरह से हम लोग करते हैं। फिर करते हैं, मान लीजिए कि यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे देखते हैं किसको, आर थ्री को देखते हैं, R three, R three minus R one, R three कौन सा है, ए है आर थ्री, तो आर थ्री का कितना है one minus R one, R one का वैल्यू कितना है वन, तो ये भी हो गया जीरो। इस तरह से पूरे रो में लगा देते हैं, ठीक है। चलिए तो इस तरह से कर लीजिएगा, इसमें है क्या, कुछ रखा ही नहीं है इसमें, ठीक है। आ, अगले, अगले फिर आगे से आपको समझा रहा है, ठीक है। तो सी टू, सी टू को चेंज कर देंगे, C two minus two C one से, सी थ्री को कर देंगे C three plus C one से, ठीक है, इस तरह से कर देंगे।
अब आइए यहाँ पे सी थ्री को सी टू से इंटरचेंज कर देंगे। इंटरचेंज करने का मतलब सी थ्री के जगह सी टू रख दीजिए, सी टू के जगह सी सी थ्री रख दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये सी टू है, ये सी थ्री है, तो इसको उठा के यहाँ पे कर दिए, जो जीरो फाइव फोर फाइव था इसको जीरो फाइव फोर फाइव कर दिए और इसको जीरो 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 कर दिए, ठीक है। अब क्या करें, आर थ्री को R three minus four by four by five R two से इंटरचेंज कर दीजिए और आर फोर को R four minus R two से, ठीक है। फिर आर फोर को सी थ्री से इंटरचेंज कर दीजिए, ठीक है। फिर यहाँ पे are to को R two plus five by four R three से, आर फोर को R four minus R four minus five by sixteen R three से, ठीक है। अब यहाँ पे और कुछ दिख रहा है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमको कन्वर्ट करके ले जाना है। कहाँ पे बनाना है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स हो गया जिसमें ई रो टोटल रो क्या है, जीरो है। तो यहाँ रैंक कितना हो गया, रैंक हो गया आपका थ्री, ठीक है। रैंक कितना हो गया, थ्री, ठीक है। तो यही क्वेश्चन था, ठीक है। तो आई होप रैंक देखिए एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन एक बार अच्छे से सीख लीजिए, एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन एक बार अच्छे से सीख लीजिए और उसके बाद क्वेश्चन कीजिए। खाली यहाँ पे हिंट दे दिए, ठीक है, सिर्फ यहाँ पे हिंट आपको प्रोवाइड कर दिया गया है, ठीक है। आई होप क्लियर हुआ होगा, ठीक है, ठीक है। थैंक यू सो मच यहाँ तक बने रहने के लिए। हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में देखेंगे।